नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Uttarakhand GK Very Easy Tricks में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे परमार राजवंश के पार्ट थर्टीन के बारे में। इससे पहले मैं दोस्तों परमार राजवंश के ट्वेल्व पार्ट ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। इससे पहले हमारा लास्ट टॉपिक था पृथ्वीपति शाह के बारे में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे fatehpatishah या फतेह शाह के बारे में, जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो ये वीडियो मिस मत कीजिएगा दोस्तों, काफ़ी क्वेश्चंस इस वीडियो से पूछे जा सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है परमार राजवंश की दृष्टि से fatehpatishah के बारे में। इससे पहले दोस्तों मैं उत्तराखंड का आध्यएतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल तथा जो भी ऐतिहासिक काल के कुछ पास थे, कार्तिकेयपुर राजवंश, कुलिंद राजवंश, हर्ष के पश्चात मध्य हिमालय और Chand rajwans ऑलरेडी कंप्लीट करा चुका हूँ तथा परमार राजवंश के बारह पार्ट अपलोड करा चुका हूँ। अगर आपने वो पार्ट्स नहीं देखे हैं तो प्लीज़ देख लीजिएगा। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आज की इस वीडियो में बात करेंगे fatehpatishah या फतेह शाह के बारे में। और अगर दोस्तों आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो मुझे seven four one seven five four zero six one six number पर मैसेज करें। तो दोस्तों fatehpatishah को गढ़वाल का शिवाजी भी कहा जाता है। पहला पॉइंट तो यही इंपॉर्टेंट है। और ये वीडियो हम थोड़ा जल्दी जल्दी कवर अप करेंगे क्योंकि काफ़ी बड़ी वीडियो है, ठीक है, काफ़ी डिटेल है, तो आप लोग ये वीडियो प्लीज़ लास्ट तक देखिएगा, काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है आपके लिए। और दोस्तों इनका अनुमानित टाइम पीरियड है सोलह सौ चौंसठ से लेकर सत्रह सौ सोलह ईस्वी तक। और दोस्तों ये थे परमार राजवंश के सैंतालीसवें राजा, कहीं कहीं इनको अड़तालीसवें राजा भी बताया गया है, ठीक है। तो राजा fatehpatishah के बारे में बात कर लेते हैं कि गढ़राज्य के गौरव को आगमन की ऊंचाइयों तक ले जाने वाला राजा fatehpatishah कहा जाता है। ऐसा माना जाता है दोस्तों कि जो परमार राजवंश के सभी शासक थे उसमें से fatehpatishah एक ऐसा शासक था जिसने अपने राज्य की सीमाओं का अत्यधिक विस्तार किया था। इसी कारण कहा गया है कि गढ़वाल के गौरव को आगमन की ऊंचाइयों तक ले जाने वाला राजा fatehpatishah को माना गया है। कुछ इतिहासकारों ने fatehpatishah के कार्यकाल को गणराज्य का स्वर्णयुग भी कहा है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है दोस्तों ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कि गणराज्य का स्वर्णयुग कौन से राजा के काल को कहा गया है, तो fatehpatishah के काल को कहा गया है। तो आप लोग कहते हैं कि मुझसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनाइए, तो मैं इसी में आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पुटअप करके दे देता हूं, तो आप प्लीज़ वीडियो डिटेल्स में देखिएगा। अगला है हमारा कि fatehpatishah के शासनकाल में गढ़वाल समृद्ध था, राज्य में शांति एवं सुरक्षा थी तथा गणराज्य का विस्तार तिब्बत से लेकर शिवालिक की पहाड़ियों तक फैला हुआ था। तो दोस्तों इसने क्या किया था, तिब्बत से शिवालिक की पहाड़ियों तक अपने राज्य का प्रचार प्रसार किया था। इसी कारण इसको कहा जाता है कि इसने अपने राज्य के गौरव को आगमन की ऊंचाइयों तक पहुँचाया। तो इनके काल में गढ़वाल में काफ़ी शांति थी, सुरक्षा थी, तो ये इनसे रिलेटेड फैक्ट्स है, मतलब जनता काफ़ी सुखी थी, इसी कारण के इनके काल को गणराज्य का स्वर्ण युग भी कहा गया। और दोस्तों डॉक्टर पवार का कथन है कि fatehpatishah ने छत्रपति शिवाजी को अपना आदर्श मानकर उसकी नीति का अनुसरण, अनुसरण कर अपने राज्य का प्रचार प्रसार किया। तो डायरेक्टली यहाँ पे ये पॉइंट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है कि एग्जाम से क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है कि गढ़वाल के किस राजा ने छत्रपति शिवाजी को अपना आदर्श मानकर उनकी नीति का अनुसरण कर अपने राज्य का प्रचार प्रसार किया। तो डायरेक्टली है fatehpatishah ने। fatehpatishah ने छत्रपति शिवाजी को अपना आदर्श मानकर उनकी नीति का अनुसरण कर अपने राज्य का प्रचार प्रसार किया। इसी कारण इन्हें गढ़वाल का शिवाजी भी कहा जाता है, क्योंकि ये शिवाजी को अपना आदर्श मानते थे। fatehpatishah किसे अपना आदर्श मानते थे?
छत्रपति शिवाजी को। अगला हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, सब आप नोट करते हुए चलिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। डॉक्टर रतन कवि के अनुसार दोस्तों इनके टाइम पीरियड पे, fatehpatishah के टाइम पीरियड पे राज्य में इतनी शांति थी कि लोग अपने घरों में ताला नहीं लगाते थे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मतलब घरों के दरवाजे काफ़ी खुले रहते थे उस टाइम पे, इतनी शांति थी राज्य में, कोई चोरी डकैती नहीं, कोई मार नहीं, कोई कुछ नहीं। तो इसी कारण इनके काल को गढ़राज्य का स्वर्णयुग कहा गया। तो डायरेक्टली यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है कि गढ़ गढ़ राजवंश के कौन से राज्य के कार्यकाल में लोग अपने घरों में ताला नहीं लगाते थे, तो डायरेक्टली है fatehpatishah के कार्यकाल में। अगला हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है दोस्तों कि डॉक्टर डबराल के अनुसार अजयपाल एवं मानशाह के बाद fatehpatishah को गढ़ राजवंश का तीसरा महान राजा कहा जा सकता है। तो डायरेक्टली ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अजयपाल के बारे में बता चुका हूँ मैं, मानशाह के बारे में बता चुका हूँ। उसके पश्चात डॉक्टर शिवप्रसाद डबराल जी ने कहा है कि fatehpatishah को तीसरा महान राजा कहा जा सकता है। fatehpatishah को दोस्तों शिवाजी एवं गुरु गोविंद सिंह की भांति ही घोड़े पर बैठा हुआ एक चित्र मिलता है। तो डायरेक्टली काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि fatehpatishah का जो है दोस्तों शिवाजी एवं गुरु गोविंद सिंह की भांति घोड़े पर बैठा हुआ चित्र मिलता है। तो डायरेक्टली एग्जाम में यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि परमार राजवंश के कौन से शासक का शिवाजी एवं गुरु गोविंद सिंह की भांति घोड़े पर बैठा हुआ एक चित्र मिलता है, तो वो मिलता है दोस्तों fatehpatishah का। काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, घोड़े पर बैठा हुआ इनका चित्र मिलता है जो कि सूरवीर सिंह जी के संग्रह में अभी भी उपलब्ध है। ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारा दोस्तों कि fatehpatishah को पृथ्वीपति शाह का पौत्र था मेदिनी शाह के पुत्र के रूप में जाना जाता है, जो कि मैंने पृथ्वीपति शाह में आपको बताया था कि पृथ्वीपति शाह ने अपने पौत्र का अपने ही कार्यकाल में क्या किया था, राज्याभिषेक कर दिया था। ठीक है, पृथ्वीपति शाह ने अपने जीवन काल में ही सत्ता अपने पौत्र fatehpatishah को राज्याभिषेक करा दिया था, जो कि मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको बताया था। तब fatehpatishah मात्र सात वर्ष के बालक थे तथा जब पृथ्वीपति शाह की मृत्यु हुई दोस्तों तो वो बारह वर्ष के बालक थे, यानी कि बारह वर्ष में ही उन्होंने कार्यकाल संभाल लिया था। इसी कारण काफ़ी छोटी उम्र होने के कारण दोस्तों इनकी संरक्षिका बनाई गई। जैसे हमारी पृथ्वीपति शाह की संरक्षिका थी कौन, रानी कर्णावती, जिनके बारे में बता चुका हूँ। ऐसे दोस्तों राजा fatehpatishah की संरक्षिका कौन थी, राजमाता कटौची। ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है कि fatehpatishah की संरक्षिका कौन थी, क्योंकि पृथ्वीपति शाह की संरक्षिका एग्जाम्स में पूछा जा सकता है, तो यहाँ से इंपॉर्टेंट बनता है कि fatehpatishah की संरक्षिका कौन थी, तो वो थी दोस्तों हमारी राजमाता कटौची। ठीक है, और सिरमौरी तथा बर्तवाली की राजमाता थी ये। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बनता है दोस्तों इससे, तो आप लोग देख सकते हैं काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारियां हैं, तो वीडियो जरूर देखिएगा आप ये। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक का बटन दबा दीजिएगा और कमेंट भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि थोड़ा सा मोटिवेशनल मोटिवेशन होता है मुझे भी कि यार चलो आप लोगों को समझ में आ रहा है, तो प्लीज़ लाइक और कमेंट बनता है। अगला हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों छंदसार पिंगल में, ठीक है, इसी का दूसरा नाम है दोस्तों वृत्त कौमुदी, एक बुक है, में फतेह शाह की तुलना हिंदू इतिहास के अक्षुण्य दीपक शिवाजी से की गई है, इसी कारण इन्हें गढ़वाल का शिवाजी भी कहा गया। अब दोस्तों बात यह आती है कि जो हमारी वृत्त कौमुदी पुस्तक है, जो छंदसार पिंगल पुस्तक है, उसके रचयिता कौन थे? तो वो थे दोस्तों हमारा मतीराम कृत, ठीक है, मतीराम थे इसके रचयिता, किसके? छंदसार पिंगल के या वृत्त कौमुदी के। तो डायरेक्टली यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि हिंदू इतिहास के अक्षुण्य दीपक शिवाजी से fatehpatishah की तुलना कौन सी पुस्तक में की गई है? तो वृत्त कौमुदी में या छंदसार पिंगल में, या ऐसे भी पूछा जाता है कि छंदसार पिंगल में फतेह शाह की तुलना किससे की गई है? तो दोस्तों की गई है हिंदू इतिहास के अक्षुण्य दीपक शिवाजी से, और गढ़वाल का शिवाजी भी इनको ही कहा गया था। वृत्त कौमुदी में दोस्तों आश्रयदाताओं के बारे में बताया गया है, क्योंकि fatehpatishah काफी आश्रयदाता भी थे, ठीक है। अगला हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों कि फतेहपति फतेह प्रकाश में रतन कवि ने महाराजा fatehpatishah को हिंदुओं का रक्षक, सील का सागर तथा उद्दंडों को दंड देने वाला बताया है। तो फतेह फतेह प्रकाश जो कि एक कृति है किसकी? रतन कवि की, रतन कवि के द्वारा रचित है। इसने उन्होंने क्या किया दोस्तों, फतेह प्रकाश को या fatehpatishah को हिंदुओं का रक्षक बताया है, सील का सागर बताया है, उद्दंडों का दंड देने वाला बताया है। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि कौन सी पुस्तक में fatehpatishah को हिंदुओं का रक्षक, सील का सागर, उद्दंडों को दंड देने वाला बताया गया? तो फतेह प्रकाश में बताया गया। किसकी रचना है? रतन कवि की। तो काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगला हमारा पॉइंट है कि फतेह प्रकाश को विद्यानुरागी महान राजा, साहित्य प्रेमी और कला प्रेमी, धार्मिक वीर तथा उदारवादी बताया गया। और दोस्तों कुछ कुछ इतिहासकारों का मानना है कि फतेह प्रकाश युद्ध में युद्ध में जितना ही शक्तिशाली था उससे कहीं ज़्यादा साहित्य प्रेमी था, कला प्रेमी था, धार्मिक था, उदारवादी था। तो ऐसा भी माना जाता है कि उसे उसकी युद्ध कला के कारण ना जानकर उसकी उदारवादिता, साहित्य प्रेमिता, कला प्रेमिता, विद्यानुरागिता और धार्मिकता के कारण जाना जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। और fatehpatishah की नाथ पंथ पर अटूट श्रद्धा थी, ठीक है। नाथ पंथ को मानने वाला राजा परमार राजवंश में कौन था? तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, वो थे हमारे fatehpatishah. fatehpatishah को नाथपंथी बालकनाथ जोगी या बालनाथ के समकालीन बताया गया। एक ताम्रपत्र के अकॉर्डिंग दोस्तों फतेह प्रकाश को जो एक नाथपंथी हमारे बालकनाथ जोगी या बालनाथ जोगी के समकालीन बताया गया है। और दोस्तों fatehpatishah को ही गुणी जनानवी और कामधेनु के रूप में प्रशंसित किया गया है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है कि गुणी जनानामिव कामधेनु के रूप में किसे प्रशंसित किया गया है? तो वो दोस्तों किया गया फतेह शाह को। और फतेह शाह किसके नाथपंथी, किसके समकालीन थे? तो बालकनाथ जोगी के समकालीन थे। काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है। अगला हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों कि fatehpatishah के कई ताम्रपत्र तथा अभिलेख प्राप्त हुए तथा ताम्रपत्रों के अतिरिक्त fatehpatishah के शासनकाल में उनका एक सिक्का भी प्राप्त हुआ है। तो डायरेक्टली काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है, fatehpatishah का एक सिक्का भी प्राप्त हुआ है, जो कि काफी महत्वपूर्ण है एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और वैसे भी। और कई ताम्रपत्र मिले हैं दोस्तों, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला हमारा पॉइंट है दोस्तों कि सम्राट अकबर तथा सम्राट चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की भांति fatehpatishah के दरबार में भी नौ रत्न थे। तो ये तो काफ़ी महत्वपूर्ण पॉइंट बन जाता है दोस्तों एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस परमार राजवंशी शासक के या उत्तराखंड के इतिहास में किस शासक के दरबार में नौ रत्न थे? तो वो थे दोस्तों फतेह प्रकाश, fatehpatishah के दरबार में नौ रत्न थे, सम्राट अकबर और सम्राट चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की भांति। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब दोस्तों कई कवियों ने फतेह की fatehpatishah की महानता के ऊपर निम्न पुस्तकें लिखी हैं, उनके बारे में बताया गया है, ठीक है। अब ये पुस्तक देखिए, आप ये नोट कर लीजिएगा, एग्जाम्स में हो सकता है कि पूछा जाए। दोस्तों पहली हमारी पुस्तक थी फतेह शाह कर्ण ग्रंथ, जिसके लेखक कौन थे दोस्तों? श्री जटाशंकर, या इनको जटाधारी के नाम से भी जाना जाता था। इन्होंने fatehpatishah के बारे में इस पुस्तक में वर्णन किया। अगली थी हमारी फतेह फतेह शाह। दोस्तों फतेह शाह पुस्तक थी हमारी रतन कवि और क्षेमराम का हस्तलिखित ग्रंथ। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी पूछा सकता है कि fatehpatishah जो की जो पुस्तक थी हस्तलिखित ग्रंथ कौन सा था, तो वो था फतेह शाह। किसके द्वारा रचित था? रतन कवि तथा क्षेमराम। ऐसे दोस्तों फतेह प्रकाश भी fatehpatishah के बारे में ही पुस्तक थी जो कि रतन कवि ने लिखी थी। रतन कवि कौन था दोस्तों? उसका आश्रित विद्वान था। किसका? fatehpatishah का विद्वान था ये। अगला हमारा दोस्तों वृत्त विचार पुस्तक है, किसकी है? कविराज सुखदेव मिश्र कृत। तो इन्होंने जो सुखदेव मिश्र ने वृत्त विचार में fatehpatishah को काफी शक्तिशाली राजा बताया है, काफी महान और उदारवादी राजा बताया है, तो मतलब इनकी प्रशंसा की है। वृत्त कौमुदी दोस्तों जो कि मैंने आपको बता दिया था, वृत्त कौमुदी और छंदसार पिंगल किसकी रचना है? मतीराम, मतीराम कृत है, जिसमें इन्होंने fatehpatishah की तुलना किससे की थी? हिंदू इतिहास के अक्षुण्ण दीपक शिवाजी से इनकी तुलना करी थी। तो काफी इंपोर्टेंट पॉइंट बन जाता है, हिंदू इतिहास के अक्षुण्ण दीपक शिवाजी से तुलना कौन सी पुस्तक में की गई है? छंदसार पिंगल या वृत्त कौमुदी में, जिसके रचनाकार कौन थे? मातीराम थे। अगला दोस्तों फतेह शाह यशोवर्णन, जिसके रचनाकार कौन थे दोस्तों? रामचंद्र थे। रामचंद्र जी ने इसकी रचना की थी, इन्होंने भी fatehpatishah के बारे में बताया था। तो काफी इंपोर्टेंट पॉइंट ये बन जाते हैं, आप ये नोट कर लीजिएगा। अगले हमारे इंपोर्टेंट पॉइंट है दोस्तों कि जटाधर रतन कवि तथा मातीराम fatehpatishah के आश्रित विद्वान थे। तो साफ सी बात है कि ये आश्रयदाता भी बताया गया ना इसको, साहित्य प्रेमी, कला प्रेमी, धार्मिक वीर, उदारवादी। तो इसी कारण क्या था दोस्तों, जटाधर रतन कवि और मातीराम क्या थे? fatehpatishah के आश्रित विद्वान थे। तो डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा सकता है कि जटाधागर रतन कवि और मातीराम कौन थे? खासकर दोस्तों रतन कवि, इन्होंने काफी राजाओं के बारे में अलग अलग चीजें बताई हैं, ठीक है। तो ये काफी इंपोर्टेंट है कि किसके विद्वान थे ये, तो fatehpatishah के विद्वान थे। ऐसे दोस्तों fatehpatishah की जो कीर्ति थी या जो उनका गौरव था या जो उनकी प्रशंसा को सुनकर दोस्तों भूषण तथा मातीराम, ठीक है, भूषण तथा मातीराम राजा की कीर्ति को सुनकर श्रीनगर उनकी राजसभा में आए थे। और ये वही राज मातीराम है दोस्तों जिन्होंने वृत्त कौमुदी या छंदसार पिंगल में क्या किया था, फतेह शाह की तुलना हिंदू इतिहास के अक्षुण्ण दीपक शिवाजी से की है। तो भूषण, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस परमारवंशी राजा की कीर्ति को सुनकर मतलब भूषण तथा मातीराम राज्यसभा में उनकी राज्यसभा सुनने श्रीनगर आए थे, तो वो आए थे दोस्तों fatehpatishah की सभा को सुनकर। तो काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाते हैं दोस्तों ये। अगला हमारा इसी से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है दोस्तों कि गढ़वाल राज्य वंशावली में राजा को वीर फतेह शाह नाम से प्रसिद्ध बताया गया है। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो हमारे fatehpatishah को उनको वीर फतेह शाह नाम से किसमें प्रसिद्ध बताया गया है? तो दोस्तों गढ़वाल राज्ञा वंशावली में बताया गया है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बन जाता है, ये भी डायरेक्टली नोट कर लीजिएगा। अगला हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि fatehpatishah के कहीं दान पत्र भी प्राप्त हुए हैं, ताम्रपत्र भी प्राप्त हुए हैं, उनका सिक्का भी प्राप्त हुआ है, जो कि मैंने बता दिया। उसी दान पत्र के अकॉर्डिंग दोस्तों एक दान पत्र में हमें यह पता चलता है कि मातीराम ने अपना रसराज ग्रंथ श्रीनगर के चित्रकार मंगतराम को समर्पित किया था। तो मातीराम, जैसे कि मैंने बताया था, जिन्होंने क्या कहा था, fatehpatishah की तुलना गढ़वाल के इतिहास के अक्षुण्ण दीपक शिवाजी से की थी, वृत्त कौमुदी या चंद्रसार पिंगल के अकॉर्डिंग। तो इनके अकॉर्डिंग ही रसराज ग्रंथ, इन्होंने अपना मातीराम का ये रसराज ग्रंथ था, इस, इसमें इन्होंने क्या किया, श्रीनगर के चित्रकार मंगलराम को समर्पित किया है। तो डायरेक्टली काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी बन जाता है कि मातीराम ने अपना रसराज ग्रंथ श्रीनगर के किस चित्रकार को समर्पित किया था? तो वो क्या था दोस्तों, मंगतराम को। मंगतराम कौन थे? maularaam के पिता, ठीक है, जो मैंने प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूँ आप लोगों को, नोट कर लीजिएगा आप। अगला है दोस्तों मंगतराम तोम, तोमर कौन थे? एक तो maularaam के पिता थे, ये तो हमें बताइए, maularaam के बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। और दोस्तों मंगतराम तोमर क्या थे? fatehpatishah का राज चित्रकार भी था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। पृथ्वीपति शाह के बारे में हमने पता पढ़ा था कि जन कि जो हमारी चित्रशैली था उसका आरंभ हो गया था। तो मंगतराम तोमर कौन थे फिर? fatehpatishah के राज चित्रकार थे, ठीक है, और और maularaam के पिता थे, ठीक है। अगला हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आप सभी लोगों ने पता होगा देहरादून, देहरादून पढ़ते हैं आप, देहरादून की स्थापना कैसे हुई? सिख गुरु राम राय का डेरा डालने के कारण उस स्थान का नाम देहरादून दे दिया गया। सिख गुरु राम राय देहरादून कब आए? सोलह सौ निन्यानवे में आए। काफ़ी famous question UK P S UK triple S C का दस या बार बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो आप लोगों को पता है कि सिख गुरु राम राय देहरादून आए, कब आए? सोलह सौ निन्यानवे में आए, एग्जाम्स में ऑलरेडी पूछा जाता है। अब यहाँ पर क्वेश्चन इससे रिलेटेड ये भी पूछा जाता है कि सिख गुरु राम राय को देहरादून में गुरुद्वारा बनाने के लिए जगह या स्थान किसने दिया? तो वो दिया था डायरेक्टली fatehpatishah ने दोस्तों। अब देखिए पढ़ लेते हैं ये पॉइंट क्या है हमारा। सिख गुरु राम राय को अपने राज्य में आश्रय देकर दून में गुरुद्वारा निर्माण के लिए तीन गांव, सुन लीजिए दोस्तों, तीन गांव कौन कौन से? खुड़बुड़ा, राजपुर तथा चामासारी देकर fatehpatishah ने अपनी उदारता का परिचय दिया है। तो सिख गुरु राम राय ने क्या किया था, देहरादून में अपना वो बनाया, क्या गुरुद्वारा बनाया, उसको उसको गुरुद्वारा बनाने के लिए जगह किसने दी? fatehpatishah ने दी। कौन कौन से गांव दान, दान में दिए दोस्तों? खुड़बुड़ा, राजपुर और चामासारी गांव दान में दिए थे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बन जाता है ये। अगला है हमारा दोस्तों कि fatehpatishah के कई ताम्रपत्र भी प्राप्त हुए हैं जो कि डॉक्टर सूरवीर सिंह जी के संग्रह में आज भी उपलब्ध हैं, जो कि मैंने आपको बता ही दिया था। अगला हमारा है दोस्तों कि fatehpatishah किसके समकालीन थे? तो दोस्तों fatehpatishah चंद राजवंश के उद्योत चंद, ज्ञानचंद और जगतचंद के समकालीन थे। तो तीन राजाओं के समकालीन थे दोस्तों ये, इतना लंबा टाइम पीरियड था इनका। और मुगल राजवंश पे किसके समकालीन थे? औरंगजेब के समकालीन थे। अब हम बात कर लेते हैं, इससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों ये कि उद्योतचंद की जब इनके पिता की मृत्यु हुई, fatehpatishah के पिता के मेदिनी शाह की मृत्यु हुई, तो औरंगजेब ने उनको पत्र भी लिखा था, किसको? fatehpatishah को। तो इसी कारण ये औरंगजेब के समकालीन थे, इसके बाद भी समकालीन थे। और चंद राजवंश में तीन राजाओं के समकालीन थे, उद्योतचंद, ज्ञानचंद और जगतचंद।
अब दोस्तों यहाँ से शुरू होते हैं हमारे प्रमुख तीन रीजन। प्रमुख रीजन क्या है कि fatehpatishah का युद्ध अभियान, कौन क्या कौन कौन से युद्ध अभियान लड़े। फर्स्ट दोस्तों हमने पढ़ चुके हैं हम कि क्या fatehpatishah का जो राज का इन्होंने अपना प्रचार प्रसार किया कहाँ से था, तिब्बत से लेकर कुमाऊं तक था, ठीक है। इनका जो राज्य का था तिब्बत से लेकर कुमाऊं तक इन्होंने अपने राज्य का प्रचार प्रसार किया था। देखिए हमने पीछे डिस्कस कर चुके हैं हम, ठीक है। तो अब वही है, यहाँ पर भी वही बताया गया दोस्तों। इनका फर्स्ट क्या था कि fatehpatishah द्वारा पश्चिमी हूण देश के निघन राज्य दापा पर सफल आक्रमण कर विजित किया। fatehpatishah की विजय वाहिनी में उसको तिब्बत के कुछ भागों को विजित कर वीरत्व को सम्मान देने हेतु fatehpatishah की तलवार, बंदूक, कवच तथा कई हथियार दाबा के विहार संग्रह में रखे गए हैं। तो fatehpatishah का युद्ध अभियान में उसका उसका प्रमुख जो अभियान हम एक हिसाब से कह सकते हैं, इसने क्या किया था, पश्चिमी हूण देश के निघन राज्य दावा पर आक्रमण किया था और यह विजयी हुआ था, ठीक है। और इसने इसी कारण तिब्बत के कुछ राज्यों को अपने अधिकार में ले लिया था। इसी कारण इसको क्या कहता है, इसने अपने राज्य का सर्वाधिक प्रचार प्रसार किया या विस्तार किया, क्योंकि तिब्बत से लेकर कुमाऊं तक इसकी क्या थी, राज था फैला हुआ, तो काफी इंपोर्टेंट राजा इसीलिए माना जाता है। तो दोस्तों इनकी इसी वीरता के कारण, दाबा पर विजय के कारण दाबा के संग्रह में, दाबा के संग्रह में इनके इनकी तलवार, बंदूक और कवच तथा कई हथियार आज भी रखे गए हैं। तो डायरेक्टली यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन से किसके परमार वंशी राजा के दावा संग्रह में उनके मतलब हथियार रखे गए हैं, तो रखे गए हैं दोस्तों fatehpatishah के, काफ़ी इंपॉर्टेंट। अब दोस्तों दूसरा इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट है कुमाऊं विजय के बारे में, जो कि काफ़ी दुधौली का युद्ध आप सभी लोगों ने पढ़ा होगा। मैंने एक वीडियो बनाई है स्पेशली उसके ऊपर, दुधौली के युद्ध के ऊपर, ठीक है, जो इस पर जिसमें मैंने प्रमुख युद्धों के बारे में बताया है। तो वही दोस्तों अब देखिए पढ़ लेते हैं हम कि हमें पता है कि ये उद्योतचंद, ज्ञानचंद और जगतचंद के समकालीन थे। कौन? fatehpatishah. तो कुमाऊं के राजा उद्योतचंद, ज्ञानचंद तथा जगतचंद तथा fatehpatishah के मध्य कई युद्ध लड़े गए सीमाओं की रक्षा हेतु, राज्य विस्तार के लिए। तो तो ये दोस्तों इन युद्धों में कुछ खास बात नहीं थी। इस युद्ध में ऐसा होता था कि जैसे उद्योतचंद, ज्ञानचंद और जगतचंद के बीच काफ़ी युद्ध लड़े गए रहे हैं, लेकिन उसमें क्या था कि कुछ लोग अपनी सीमाओं को जीतते थे, कुछ अपनी सीमाओं की रक्षा करते थे, कुछ अपने राज्य विस्तार के लिए। तो इनमें क्या था कि कभी किसी की युद्ध विजय होती थी तो कभी किसी की विजय होती थी। ऐसे ही हमारा एक दुधौली का युद्ध था, तो दुधौली का युद्ध हुआ था ज्ञानचंद और fatehpatishah के बारे में। तो इसमें भी इनके बीच मध्य भी दो तीन बार युद्ध हुआ। तो एक युद्ध को दुधौली नामक स्थान पर हुआ, तो दुधौली के युद्ध के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो इसमें भी राज्य विस्तार के लिए मेनली था ये। अब दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारा ये है, ठीक है, कि एक तो ये था दुधौली का युद्ध, दूसरा ये है दोस्तों कि 1710 में कुमाऊं पर आक्रमण कर fatehpatishah ने बैजनाथ क्षेत्र विजित कर लिया, ठीक है, और बैजनाथ पर अधिकार कर लिया तथा कत्यूर पट्टी का गड़सार गांव भी बद्रीनाथ मंदिर को दान दिया था। आज तक यह गांव श्री बद्रीनाथ जी को समर्पित है। तो काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि देखिए हमें पता है कि इसने कुमाऊं पर आक्रमण किया था अपनी राज्य विस्तार के लिए, ठीक है, कौन से स्थान पर, बैजनाथ पर इसने अधिकार किया था दोस्तों 1710 में।
बैजनाथ को विजित कर लिया था। बैजनाथ के आसपास पर ही दोस्तों कत्यूर घाटी का एक गड़सार गाँव था। गड़सार गांव को क्या किया इसने, बद्रीनाथ मंदिर को दान में दिया था। तो डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस परमारवंशी शासक ने कत्यूर पट्टी के गड़सार ग्राम को बद्रीनाथ मंदिर को दान में दिया था, जो आज तक भी बद्रीनाथ को समर्पित है। तो वो गांव है हमारा, वो किसने दिया था, fatehpatishah ने। या fatehpatishah ने कौन से गांव को बद्रीनाथ मंदिर को दान दिया था, तो गणसार गांव कत्यूर पट्टी का। तो इससे प्रूव होता है कि दोस्तों इसकी जो सीमा थी वो कुमाऊं में भी थी। बैजनाथ कहाँ पड़ता है, बागेश्वर में पड़ता है, ठीक है। कत्यूरी का मूल, मूल स्थान, कत्यूरी के बारे में वीडियो जाननी है तो पुराना पास देख लीजिए भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला हमारा है कि दोस्तों ये पॉइंट तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हाँ ये पॉइंट आप छोड़िएगा मत, मुगल मुगल्स के काल में है कि दोस्तों जी आर सी विलियमसन ने अपनी पुस्तक मेमोयर्स ऑफ देहरादून में लिखा है कि fatehpatishah ने सहारनपुर नामक स्थान पर आक्रमण किया तथा दरौरा परगने में फतेहपुर नामक नगर की स्थापना की। अब दोस्तों ये सहारनपुर जो उस टाइम था वह किसके संतृप्त था, मुगल साम्राज्य के संतृप्त था, ठीक है, मुगल साम्राज्य के अंडर में था। फिर भी fatehpatishah को इतना हिम्मती राजा था कि इसने क्या किया था दोस्तों, सहारनपुर पर आक्रमण किया और वहां पर क्या हुआ, दरौरा परगने में फतेहपुर नगर की स्थापना की। डायरेक्टली क्वेश्चन एग्जाम से पूछा गया, फतेहपुर नामक नगर की स्थापना किसने करी, तो फतेह सती शाह ने करी। फतेह है, fatehpatishah, ठीक है, डायरेक्टली यहाँ से याद कर सकते हैं आप। मेमोयर्स ऑफ देहरादून किसकी पुस्तक है, जी आर सी विलियमसन की, डायरेक्टली आ सकता है एग्जाम्स में, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इससे रिलेटेड फैक्ट्स थे। अगला है हमारा दोस्तों कि सिरमौर का आक्रमण, ठीक है, या सिरमौर आक्रमण या गुरु गोविंद जी सिंह जी से युद्ध, जो कि काफ़ी फेमस है, एग्जाम्स में पूछा गया है। इसको ही जाना जाता है दोस्तों हमारा पांवटा का युद्ध या भगाड़ी का युद्ध, जो कि यूके ट्रिपल एस सी ने पूछा है एग्जाम्स में, ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है। अब देखो बात कर लेते हैं इनके बारे में कि fatehpatishah ने दोस्तों सोलह सौ पिचासी ईस्वी के आसपास सिरमौर राज्य पर आक्रमण किया और सिरमौर राज्य के वैराटगढ़ तथा कालसीगढ़ छीन लिए, ठीक है। इससे क्या हुआ दोस्तों, जो हमारे सिरमौर के राजा थे काफ़ी डर गए थे इन्होंने, क्योंकि वैराटगढ़ और कालसीगढ़ इन्होंने छीन लिए थे। पांवटा तथा जौनसारी क्षेत्र भी उसके अधिकार में आ गए थे। सिरमौर नरेश रुद्र प्रकाश के पराजित होने पर तथा करद बनने का उल्लेख कई राजाओं ने किया है। यानी कि इसने क्या किया दोस्तों, सिरमौर राज्य पर आक्रमण किया, उसके कई स्थान वैराटगढ़, कालसीगढ़, पांवटा, जौनसारी अपने अधिकार में ले लिए, जिससे क्या हुआ, सिरमौर नरेश रुद्र प्रचार पराजित हो गया और इसका उल्लेख कई राजाओं ने किया है, ठीक है, ये तो नॉर्मल सी बात है। अब दोस्तों सोलह सौ पिचासी में हुआ क्या, जो कि इंपॉर्टेंट फैक्ट्स यहाँ से शुरू होता है। सोलह सौ पिचासी में fatehpatishah के डर के कारण सिरमौर का नरेश था जो उस टाइम मेदिनी प्रकाश, मेदिनी प्रकाश क्या हुआ था दोस्तों, काफी डरा हुआ था, तो उसने अपनी रक्षा के लिए क्या बुलाया दोस्तों, गुरु गोविंद सिंह जी को बुलाया तथा यमुना तटस्थ पांवटा में दुर्ग निर्माण के लिए भवन दी, मतलब दुर्ग निर्माण भवन के लिए जमीन दी। तो काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स यह बन जाता है कि गुरु गोविंद सिंह जी को उत्तराखंड में किसने बुलाया, मतलब ब-, गढ़वाल में, तो बुलाया किसने दोस्तों, मेदिनी प्रकाश ने बुलाया। मेदिनी प्रकाश कौन था, सिरमौर नरेश था, जो कि काफी भयभीत हुआ था किससे, fatehpatishah से। तो इन्होंने गुरु गोविंद सिंह जी को बुलाया तथा यहाँ पर क्या हुआ, पांवटा में यमुना के क-, किनारे पांवटा जो पड़ता है वहां पर क्या हुआ, दुर्ग निर्माण के लिए भवन, भवन निर्माण के लिए जगह दी, ठीक है। ये थोड़ा सा गलत लिख दिया मैंने, आप सुधार लीजिएगा यहाँ पे। तो बहुत, तो डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है कि गुरु गोविंद सिंह को, अ, मतलब पांवटा के निकट दुर्ग निर्माण के लिए किसने जमीन दी थी? तो वो दिया था दोस्तों हमारा मेदिनी प्रकाश ने डायरेक्टली। और किसने बुलाया था? मेदिनी प्रकाश ने बुलाया था गुरु गोविंद सिंह को। अब दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ से यही बनता है कि फिर क्या हुआ, हमारा पांवटा के समीप भंगाड़ी का युद्ध हुआ, जो कि डायरेक्टली एग्जाम से क्वेश्चन पूछा गया है कि पांवटा के समीप भंगाड़ी का युद्ध किन किन के मध्य हुआ। ठीक है, तो जाहिर सी बात है दोस्तों ये सोलह सौ पिचासी के बाद ही यह युद्ध हुआ होगा। ठीक है, इसकी कोई डेट नहीं देता है कोई भी इतिहासकार। ठीक है, और इस युद्ध का वर्णन दोस्तों विचित्र नाटक में किया गया है। विचित्र नाटक किसकी किसकी कृति है दोस्तों? गुरु गोविंद सिंह की कृति है। तो पांवटा के समीप दोस्तों भंगाड़ी का युद्ध हुआ, किसके किससे मध्य हुआ? गुरु गोविंद सिंह के मध्य हुआ और fatehpatishah के मध्य हुआ। एट लास्ट वन दोस्तों संधि द्वारा इस युद्ध का अंत हो गया था। तो डायरेक्टली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आगे भी पूछा सकता है कि पांवटा के समीप भगाड़ी का युद्ध किस किस के मध्य हुआ था, या पांवटा कौन सी नदी के किनारे स्थित है? यमुना नदी के किनारे स्थित है। भवन निर्माण के लिए जगह किसने दी? गुरु गोविंद सिंह ने जमीन जगह दी। ठीक है, अब इसका कारण हम अभी, हम अभी थोड़ी देर में जानेंगे कि इसका कारण क्या था। ठीक है, तो डायरेक्टली यहाँ से क्वेश्चन आप याद कर लीजिएगा कि भंगाड़ी का युद्ध किसके किसके मध्य हुआ? गुरु गोविंद सिंह और fatehpatishah के मध्य हुआ। संधि द्वारा इस युद्ध का अंत किया गया। ठीक है, गुरु गोविंद सिंह ने अपने विचित्र नाटक में लिखा है कि बिना किसी कारण fatehpatishah ने हम पर आक्रमण किया। तो अब हम बात कर लेते हैं यहाँ से कि इसका सीन शॉट क्या था, मतलब किस कारण से इनके मध्य में युद्ध हुआ था। ठीक है, अब देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पे चार फिगर बना रखा है, आपको fatehpatishah के बारे में बताया गया, एक हमारा सिरमौर शासक मेदिनी प्रकाश के बारे में बताया गया। ठीक है, तो मैंने आपसे कहा था कि क्या था, fatehpatishah और सिरमौर शासक मेदिनी प्रकाश, fatehpatishah ने सिरमौर पर आक्रमण किया तो इनके शासक काफ़ी डरे हुए थे, इनके काफ़ी क्षेत्र fatehpatishah ने छीन लिए थे। इसी कारण क्या हुआ, सिरमौर शासक मेदिनी प्रकाश ने गुरु गोविंद सिंह को बुलाया। गुरु गोविंद सिंह कौन थे? मेदिनी प्रकाश के खास आदमी थे। कुछ इतिहासकारों का मानना दोस्तों ये भी है कि fatehpatishah तथा गुरु गोविंद सिंह भी क्या थे, काफ़ी अच्छे मित्र थे। ठीक है, यानी कि fatehpatishah और गुरु गोविंद सिंह मित्र थे। तो कुछ इतिहासकारों ने इस युद्ध का खंडन भी किया है, लेकिन यह युद्ध तो हुआ ही था, काफ़ी इतिहासकारों ने इसके बारे में बात की है। तो दोस्तों आप देखिए, fatehpatishah तथा गुरु गोविंद सिंह मित्र थे, सिरमौर शासक मेदिनी प्रकाश तथा गुरु गोविंद सिंह भी मित्र थे। तो मेदिनी प्रकाश ने गुरु गोविंद सिंह को बुला लिया भाई अपने राज्य में कि भाई तुम आओ, हम तुमको हम जमीन भी देंगे, तुम यहीं रहना। तो गुरु गोविंद सिंह जी क्या थे, ठीक है, तो सिख वो थे, ठीक है, सिख गुरु थे एक हिसाब से, तो वह काफ़ी शक्तिशाली थे एक हिसाब से, ठीक है, काफ़ी शक्तिशाली थे। तो जब दोस्तों सिरमौर शासक मेदिनी प्रकाश ने गुरु गोविंद सिंह को अपने राज्य में बुलाया तो इससे क्या हुआ, fatehpatishah और गुरु गोविंद सिंह के बीच में कुछ रिश्ते बिगड़ने लग गए। क्योंकि अब देखिए दोस्तों हम तीन दोस्त हैं, ठीक है, मतलब मैं तो हम लोग कोई भी दोस्त हैं, तो अब एक आदमी आपकी आपके खिलाफ जा रहा है सिरमौर के शासक के साथ, तो fatehpatishah इससे नाराज हो गया। तो कुछ इतिहासकारों का मत यह है कि इसी कारण fatehpatishah ने गुरु गोविंद सिंह पर आक्रमण किया, पांवटा के समीप भंगाड़ी का युद्ध हुआ। ठीक है, लेकिन कुछ इतिहासकारों का यह भी मानना है, अब दोस्तों इसकी देखिए यहाँ पे कि गुरु गोविंद सिंह को जब पांवटा में जगह दी गई तो इन्होंने क्या किया, वहाँ पर कहीं शेरू का शिकार कर दिया, जिसके कारण क्या हुआ, इनके मतलब नाम की तारीफें होने लगी राज्य में, गढ़ राजवंश में ही आता था उस टाइम पे पांवटा, तो इनके नाम की तारीफें होने लगी। तो इससे क्या हुआ, fatehpatishah डर गया कि कहीं गुरु गोविंद सिंह उनसे राजकाज छीन ला ले। इसी कारण उसने बंगाड़ी का युद्ध किया तथा संधि के द्वारा यह शर्त रखी कि तुम कभी आक्रमण नहीं करोगे। कुछ इतिहासकारों का दोस्तों एक और पॉइंट है कि बिलासपुर के शासक थे राजा भीमचंद। तो दोस्तों ऐसा है कि fatehpatishah की पुत्री की शादी थी, किसके साथ थी? बिलासपुर के शासक थे राजा भीमचंद, उनके पुत्र के साथ, ठीक है, उनके पुत्र के साथ fatehpatishah की पुत्री की शादी थी। तो गुरु गोविंद सिंह ने उपहार भेजे थे fatehpatishah को, लेकिन fatehpatishah ने क्या किए, उपहार लौटा दिए। अब कुछ इतिहासकारों का मानना यह है कि बिलासपुर शासक राजा भीमचंद ने fatehpatishah को कहा कि तुम उनके उपहारों को लौटाओ, ठीक है, इसी कारण मैं तुमसे तुम्हारी पुत्री से शादी करूंगा, वरना मैं तुम्हारी पुत्री से अपने पुत्र की शादी नहीं करूंगा। तो इसी बेसिस पे ऐसा भी माना जा सकता है कि बिलासपुर शासक भीमचंद ने ही fatehpatishah को फोर्स किया हो कि गुरु गोविंद सिंह पर आक्रमण करो। तो ये काफ़ी फैक्ट्स हैं, छोटी छोटी स्टोरीज हैं, हो सकता है ये पूछी जाए या ना भी पूछी जाए, लेकिन ये एक बेसिक डिटेल के लिए आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। I hope कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो। काफ़ी मेहनत लगी है वीडियो को बनाने में दोस्तों, 26 मिनट या 27 मिनट की ये वीडियो बन चुकी है। तो I hope आप लोगों को इसका एडवांटेज ही मिले कुछ, और आपको वीडियो पसंद आती तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर शेयर कीजिएगा। Thank you, thank you.